बेलकम टूट आगे वेदे से दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपरवरसी के बारे में यूपरवरसी की भत्ती जो है एजी टी ए उसके बारे में बात करेंगे बहुत सचाथ कमेंट करके पूंच रहे थे कि इसका एक्जाम कब तक हो सकता है और अप कितना ट कलेंडर जो आने वाला है उसकी क्या जनकारी है बहुत ही जल्द आप लोगों को आयो करने कलेंडर देखने को मिलेगा तो पूरी जनकारी मिलेगी ऑफिसिल नोटिस के साथ तो यहां पे पूरा वीडियो देखे पूरी बास नहीं आगे तो चलिए सुटते हैं वीडियो को देख सकते हैं 15 तारीक को और देख सकते हैं आप लोग यूपी पीसी उत्रप्रदेस लोग सेवा आयो की तरफ से यह जारी किया गया है 15 माज 2024 का नोटिस है और यहां पे देखिए इस नोटिस में क्या लिखा हुआ है आप लोगों को बता देता हूँ यह तर दारा सुचि परिच्छा दोजा तेज साठ हैं टाइपिंग वा स्टाप नर्स एलोपेथी परिच्छा दोजा तेज अपर हर कारणों से इस्थगित की जाती है तो इतनी परिच्छा यहां पे इस्थगित हो गई है तो और साथी साथ यह लिखा हुआ एतदारा नया संसोधित सीग्राती सीग्र नहीं सीग्राती सीग्र लिखा हुआ है जारी किया जाएगा तो यहां पे देखिए ऑफिसल नोटिस है 15 मार्च का इसमें साब साब लिखा हुआ है बहुत जल्द से जल्द नया कलेंडर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा और इसी में आप लोगों कि पेपर लीग की एक घटना ने विगार दिया उत्रपदेस लोक सिवा आयो का परिच्छा कलेंडर तो पूरा कलेंडर जो है वो अस्तिवेस्ट हो चुगा है क्योंकि आरो ए आरो का पेपर ये आपका लीग हो गया था उसके बाद चात्र धन्ना करते रहे धन्ना परशन करत ही गई यह देखे यहां पे लिखा एपीएस परिच्छा इस्तिगित करने का विरोध और आयोग पर उठे सवाल और इस्टापनर सेवं साहिक नगर नियोजक की मुख परिच्छाओं का भी टलना तय अब तक पांच इस्तिगित तो यहां पे जो प्री परिच्छा जो है इ आप साप ऑफिशिल नोटिस में लिखा हुआ है और बात करें नई भरतियों की तो देखे यहां पे लिखा हुआ है आचार सहिता में फसी आयोग की पांच भरतियां तो यहां पे इसी निजपेपर में यह लिखा हुआ है लोग सभा चुनाओं की आचार सहिता में यूपी दिरिक्त पदों का ध्याचन मिल चुका है लेकिन किसी की परिच्छा तितित तय नहीं है कोई परिच्छा समकच आरता तय ना होने तो कोई परिच्छा सासन में नियमवली को मंजूरी मिलने के इंतजार में अटकी हुई है और बही कुछ परिच्छाओं के लिए सासन से परि इलक्सन बाद ही आप लोगों की भobicती आप आएगी और इलक्सन आप लोग जाते हैं जून तक चलेगा और उसके बास सासन से मंचूरी मिलेगी जो भी आप चाहेंगे तो अभी तक permission नहीं मिली है नीज़ पेपर के हिसाब से तो आप लोगं को election के बाद के दोरान भी जारी रह सकती हैं तो यहां पर यह पॉइंट में लिखा हुआ है देखिए साथ साथ जो बाइस नंबर पॉइंट है और इसमें लिखा हुआ है रेगुलर रेकुट्मेंट अपॉइंट्मेंट और प्रमोशन्स थो दा यूपीस सी स्टेट पॉबिलिक सर्विस कमिशन और इनी अदर सेचुरी अथर्टी कैन कांटीन्यू रिकुट्मेंट थो वन सेचुडेटरी बॉडिज बिल रिकॉर प्रियर क्लिरेंस आफ दा कमिशन तो यहां पर कमिशन के क्लिरेंस के बाद जॉइनिंग बगरा आपकी मिलती रहेगी तो इसको पूरा पढ़ना चाहें तो आप लोग मेरे टेलग्राम पर जाके यह पढ़ सकते हैं ठीक है यहां पर पढ़ा हुआ है यहां पर यूपी प्यस्थी की जनकारी मैंने दे दिया आप लोगों को और आचार सहीता भर्तियों पर क्या फरक पढ़ने वाला है यह भी जनकारी दे दी आफिसेल न वहतुता है कि एक दो सब्ता में ही के बाद अगर आप लोगों को बता दिया जाएगा अब बात कर लेते हैं यूपिटवलस की ब्रति एजी टीए के बारे में परिच्छा कब तोखोगी तो इसके बारे में आप लोगों को बता दें की अभी तो इसका फार्म अप्लाई करना स्टार्ट ही नहीं हुआ और एक मई से स्टार्ट होगा और जो की चलेगा 31 मई तक तो एक महिना फार्म अपलाई करने में लगेगा और अभी मई स्टार्ट होने में लगभग लगभग में बोल रहा हूँ डेड़ महिना अभी बाकी है तो अभी धाई महिने तक जो है डेड़ महिने कुछ नहीं होगा और एक महिने आवेदन होंगे तो ये धाई महिना तो पूरा-पूरा यहां पे मिलना है इसके अलावा UP SSC जो है उसको अगर कोई एक्जाम करवाना हो तो उसको तयारी करने में दो से तीन महिने तो लगी जाते हैं आराम से ठीक है तो मई के बाद जून जुलाई अगस्त तक इनको तयारी करने में लगेगा कोई भी एक्जाम की लेकिन आप लोग जानते हैं कि एजी टिये का एक्जाम इतनी चलती नहीं हो पाएगा तीन महिने बाद नहीं करवाया जाएगा क्योंकि अभी PET का एक्जाम भी लेना है PET 2024 का एक्जाम भी लेना है और इसके बाद जो PET 2021 की और 22 की 10 भरतियां है उनके किसी के एक्जाम नहीं हुए है PET 2022 का कोई भी एक्जाम नहीं हुआ है और ये तो PET 2023 से आई है भरति तो अभी इनसे पहले आई हुई भरतियां है और वो भी ये AGTA है आपकी सातमे नमबर की भरति तो इस से पहले बहुत सारी भरतियां है जिसका एक्जाम करवाना है तो आप ये मान के चलिए अगर इस साल आपका एक्जाम करवाया जाता है तो ये नवंबर नवंबर से पहले किसी भी हाल में हो ही नहीं सकता अगर इस साल करवाया जाता है तो और चुकि मैं नवंबर इसलिए बोलना हूँ क्योंकि मेरे पास ऐसी जानकारी है कि अब जो है नई भर्तियां कमाएंगी ज़्यादा से ज़्यादा एकजाम करवाया जाएएंगे election के बाद ठीक है अगर नवंबर में एक्जाम हो जाता है तो ठीक है नवंबर दिसंबर में नहीं तो फिर आप लोगों का एक्जाम ये अगले साल अभी से लेके एक साल बात तक ही आपका एक्जाम हो पाएगा ठीक है लेकिन यहां पर एक बात बोलना चाहूंगा आप लोगों को आप लेकिन फिर भी मैं बहुत ज़्यादा बढ़ा के बोलना हूँ कि अक्टूबर महीने तक आप लोग अपनी तयारी पूर्ण रूप से कर लें रिवीजन करते रहें बाकी जो आयोग के उपर डिपेंड करेगा और जो भी नियूज अपडेट होगी मैं आप लोगों को समय समय पर बताता रहूँगा तो यहाँ पर मैं यही बोलना चाहूँगा कोई डारेक्ट डेट नहीं बता रहा हूँ मैं तो आप लोगों का एक्जाम अक्टूबर के बाद अक्टूबर के बाद एजी टीए का एक्जाम कभी भी हो सकता है अक्टूबर से पहले नहीं होगा किसी करवा लेता है तो आप लोग जो अपनी परिच्छा की जो तयारी है बॉक्टूबर मेंने तक कंप्लीट कर लें उसके बाद जो भी अपटेट होगी आप लोगों को बता दिया जाएगा ठीक है तो यह हो गई पूरी जानकरी और ऐसे लेटेस नीजो अपडेट पाने के आप लिजये नमस्कार